दोपहिया पर nagpur जा रहे युगल को तीन लोगों ने देसी कट्टा दिखाकर लूट लिया। इस दौरान किए गए फायर में एक युवक जख्मी हो गया है। वारदात सोमवार 22 मई की रात करीब दस बजकर पंद्रह मिनट के दौरान नांदा क्षेत्र में हुई। पुलिस सूत्रों के अनुसार बेजन बाग nagpur निवासी प्रवीण बोंडे और उसकी 24 वर्षीय महिला मित्र सोमवार की शाम भोजन करने के लिए दहेगांव स्थित फिरा रेस्टोरेंट में आए थे। भोजन करने के बाद दोनों मोपेड पर nagpur के लिए रवाना हुए। इस दौरान वे किले कोलार होते हुए नांदा स्थित अर्धनारी नटेश्वर परिसर पहुंचे। मोपेड सड़क किनारे खड़ी कर पैदल चलते हुए गपशप करने लगे। कुछ देर बाद प्रवीण और युवती अब मोपेड के पास आ गए। इस दौरान तीन युवक बाइक पर वहां पहुंचे। देसी कट्टा दिखाकर आरोपी युवती से बदसलूकी करने लगे। उन्होंने प्रवीण और युवती से उनके महंगे मोबाइल फोन और नगद समेत बहत्तर हजार रुपए का माल छीन लिया। इसके बाद आरोपी बाइक पर सवार होकर जाने लगे। युवती ने पीछे बैठे लुटेरों को खींच लिया। इससे क्रुद्ध होकर आरोपी ने देसी कट्टा तान दिया। युवती ने उसका हाथ पकड़ लिया। झूमा झमकी में देसी कट्टे से दो तीन गोलियां चल गई। इसमें एक गोली प्रवीण के दाएं पैर में जा लगी। लुटेरों का प्रतिकार करते हुए युवती ने एक के सिर पर पत्थर से प्रहार किया, जिसमें वो जख्मी हो गया। पुलिस आसपास के परिसर में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज तथा मुखबिरों की मदद से आरोपियों की तलाश कर रही है। एक दिन पूर्व ही कोराड़ी थाना क्षेत्र में इसी प्रकार युगल को लूटने की वारदात हो चुकी है। दोनों घटनाओं को इन्हीं तीन लुटेरों के द्वारा अंजाम देने की संभावना जताई जा रही है। बताया जाता है कि प्रवीण नशे में था, इसीलिए उसे गोली लगने का एहसास नहीं हुआ। लुटेरों ने देसी कट्टे की मूठ युवती के सिर पर दे मारी, जिससे वो भी जख्मी हो गई। वारदात के बाद प्रवीण और युवती कोराड़ी थाने पहुंचे। पुलिस ने दोनों को nagpur के मेयो अस्पताल में भर्ती कराया। घटनास्थल खापरखेड़ा थाने के तहत आने से उन्हें सूचना दी गई। युवती की शिकायत पर पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ भानवी की धारा तीन सौ चौपन, तीन सौ सत्तानवे तथा आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। मंगलवार को ग्रामीण क्राइम ब्रांच खापरखेड़ा पुलिस की टीम डॉग स्क्वाड घटनास्थल पर पहुंचे। INBCN NEWS के लिए खापरखेड़ा से अरुण महाजन की रिपोर्ट।